Hello everyone, welcome to my YouTube channel Minakshi Maths Classes. आज इस वीडियो में हम करेंगे question number five of chapter number 15 perimeter and area and worksheet number 1। Question number 5 ये आपका वर्कशीट नंबर 1 का है। अब इसमें आपको देखो ध्यान से ये करना है कि ये आपके स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन है, आपको पहले स्टेटमेंट अच्छे से समझ आनी चाहिए तभी आप क्वेश्चन कर पाओगे। विनीत, देखो यहाँ पे एक बच्चा है जिसका नेम क्या है, Vineet. Vineet wants to polish the floor of a room. Vineet कोई बच्चा भी हो सकता है, कोई बड़ा भी हो सकता है। Vineet wants to polish the floor of a room which is 140 centimetre long and 120 centimetre wide. अब देखो यहाँ पर ना, इससे पहले जो क्वेश्चन थे उसमें आपको बताया जाता था स्क्वायर फील्ड है, रेक्टेंगुलर गार्डन है, रेक्टेंगुलर फील्ड है, मतलब शेप आपको पहले से दी हुई होती थी। लेकिन इस क्वेश्चन में देखो क्या है, उन्होंने सिंपल ये बोला है कि एक रूम का फ्लोर है जिसकी लेंथ और विड्थ है। अब आप देखो जब दो चीज़ें दी जाए, लेंथ ब्रेड्थ दे दे, लेंथ विड्थ दे दे, द-, जब दो डायमेंशन दी जाए, दो डायमेंशन किसके लिए आएंगी, रेक्टेंगुलर के लिए। मीन्स आपका जो रूम है उसकी शेप क्या है, रेक्टेंगुलर है वो। तो हम यहाँ पर क्या बनाएंगे, एक रेक्टेंगल। ठीक है, स्केल की हेल्प से मैंने यहाँ पर ये रेक्टेंगल बना दिया है। ठीक है, अब हमें इसमें देखो क्या करना है। अब पहले हमें इसमें लिखना पड़ेगा कि लेंथ कितनी है, विड्थ कितनी है, तो मैं यहाँ लिख देती हूँ। ये आप इसमें लिखोगे, ये आपका एक रूम है, ठीक है, इसकी आपको लेंथ दी गई है। अलग से लिखोगे length of room, breadth of room, वो भी ठीक है, या फिर यहाँ पर भी लिख दो, एक ही बात है। लेंथ ये भी लिखा ही है ना हमने, लेंथ कितनी दी है 140 सेंटीमीटर, और विड्थ दी है, विड्थ कह लो ब्रेड्थ कह लो, विड्थ हमें दी है 120 सेंटीमीटर। ठीक है, अब हमें यहाँ देखो हम क्या कर रहे हैं, आपको अब देखो ध्यान देना है कि ये एरिया है या Perimeter, आप फाइंड करोगे, आपको पहले अपने दिमाग में सोचना पड़ेगा कि क्वेश्चन आपका Perimeter पे बेस्ड है या एरिया पे बेस्ड है। आप ये देखो, Vineet wants to polish the floor of a room. अब आप मुझे ये बताओ, जैसे मान लीजिए आप, आपका ही घर का कोई रूम है, उसका जो फ्लोर है, फर्श है, उसको पॉलिश करना। मुझे ये बताओ, पॉलिश सिर्फ बाउंड्री बाउंड्री को करते हैं या पूरा जो फ्लोर है उसको सब जगह से पॉलिश? पॉलिश तो सब जगह से होगी। मान लीजिए कि आपके जो रूम है उसका फर्श थोड़ा खराब हो गया, आप उसे पॉलिश करवा रहे हो, पॉलिश होगी तो सब जगह होगी। और जब आप क्या करते हो, जो सरफेस है उसकी मेजरमेंट, जब आप पूरे सरफेस को यूज़ करते हो, मीन्स आपने यहाँ पर सब जगह पॉलिश की, तो इस, इस सरफेस का आप पूरे को यूज़ कर रहे हो, तो अगर कोई जगह यूज़ होती है तो वो क्या होता है, एरिया। तो मीन्स इस क्वेश्चन में मुझे क्या फाइंड करना है, एरिया। ठीक है, तो हम सबसे पहले यहाँ निकालेंगे एरिया ऑफ रूम।
या फिर आपको पॉलिश करना है तो आप पॉलिशिंग एरिया लिख सकते हो, ठीक है। हम सबसे फाइंड करेंगे area of floor of room, जो आपके रूम का फ्लोर है उसका एरिया। अब आपका ये क्या है, रेक्टेंगल है, लेंथ ब्रेड्थ किसमें दी जाती है, रेक्टेंगुलर में दी जाती है। अब रेक्टेंगल के एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेड्थ। याद रखने हैं, याद होंगे तभी आप कुछ कर पाओगे। आप ऐसा भी कर सकते हो कि आप आपकी जहाँ पर ये चैप्टर स्टार्ट करोगे ना, स्टार्टिंग में ही आप पूरे आप ये सारे फॉर्मूलाज लिख दो कि आपका जो स्क्वायर और रेक्टेंगल है उनके Perimeter का क्या है फॉर्मूला है और स्क्वायर और रेक्टेंगल है उनके एरिया का क्या है। मैं आपको दिखा देती हूँ बुक में आपका बहुत अच्छे से दिया हुआ है। देखो ये आपके Perimeter दिए हुए हैं, Perimeter रेक्टेंगल और उसके यहाँ से लिख सकते हो, और ये आपका ये एरिया के दिए हुए हैं। चारों फॉर्मूले आप एक जगह लिख लो ताकि आपको मतलब बार बार उन्हें कहीं से अगर आपको ये भूल जाओ तो कहीं बार बार बुक को सर्च ना करना पड़े। लेंथ है 140 और ब्रेड्थ है 120, ठीक है। इन दोनों को हमें क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। अब आप इन दो, एक चीज़ और यहाँ पर देखो, आप पहले ये देखो, the charges for polishing the floor at is at rupee fifty two per square metre, कि जो आपके चार्जेस हैं वो किसके हिसाब से दिए गए हैं, स्क्वायर मीटर, मतलब चार्जेस तो मीटर के हिसाब से है, लेकिन जो आपकी डायमेंशन है, जो ये लेंथ विड्थ है वो आपकी किसमें है, सेंटीमीटर में है। तो आपको यहाँ पर ये करना चाहिए कि आपकी जो लेंथ और ब्रेड्थ है पहले ही आप इसको किसमें कन्वर्ट कर लो, मीटर में। अब आपका, आपको पता है one metre is equal to one hundred centimetre ये होता है, ठीक है। तो आप इसके यहीं पर ही इसके मीटर बना दो। आप क्या करोगे, 140, ठीक है, मैंने आपको पहले भी कराया था, एक बार दोबारा से दिखा देती हूँ। देखो मैंने आपको बताया था ये King Harry died mother did not cry much, इससे करवाया था ना आपको। देखो यहाँ पर देखना है, आपका सारा क्वेश्चन किसमें दिया हुआ है, सेंटीमीटर में दिया हुआ है क्वेश्चन, ठीक है। मीन्स आपको सेंटीमीटर के मीटर बनाने हैं, एक बार छलांग, दो बार, दो बार छलांग मतलब, और जब भी आप ऐसे राइट टू लेफ्ट जाते हो तो आपको डिवाइड करना पड़ता है, ठीक है। तो आप क्या करोगे, <clears throat> वन मीटर में वन हंड्रेड सेंटीमीटर होते हैं तो इनको हंड्रेड से डिवाइड कर दो, हंड्रेड से यहाँ डिवाइड कर दो, और ऐसे ही वन ट्वेंटी इसको भी आप हंड्रेड से डिवाइड कर दो, तो जो आपका आंसर है वो मीटर में आ जाएगा। जीरो से जीरो कैंसिल, एक जीरो है नीचे, मतलब एक अक्षर आपको देखो डेसिमल में कन्वर्ट करना आता होगा। अगर किसी नंबर के नीचे मतलब टेन हंड्रेड थाउजेंड ऐसे लिखा हो, इसमें ए वन के पीछे एक जीरो तो एक अक्षर के बाद डेसिमल, ये मीटर बन गए। जीरो से जीरो कैंसिल, ट्वेल्व बाई टेन है, ट्वेल्व बाई टेन तो टेन में एक जीरो है तो एक अक्षर के बाद डेसिमल, ठीक है। तो कितना आ जाएगा, वन पॉइंट फोर मीटर और वन पॉइंट टू मीटर, ठीक है। तो यहाँ पर भी आपको यही लिखना चाहिए, वन पॉइंट फोर इसको जीरो को हटा दो, यहाँ से वन पॉइंट टू इस जीरो को हटा दो, ठीक है। मैं दोबारा से लिख देती हूँ, one point four and one point two. ऐसा क्यों किया है, दोबारा से फिर बता रही हूँ, ये मैंने मीटर में कन्वर्ट इस वजह से की है क्योंकि जो कॉस्ट है वो स्क्वायर मीटर में दी हुई है, जिसमें आपकी कॉस्ट दी गई होगी आपको सारा क्वेश्चन उसमें ही करना चाहिए। मीटर में है तो मैंने इनको यहीं पर ही मीटर में कन्वर्ट कर दिया, ठीक है। <clears throat> अब फोर्टीन और ट्वेल्व को मल्टीप्लाई करना है, यहाँ पर कर लो फोर्टीन और ट्वेल्व को, ट्वेल्व फोर ज़ार forty eight, twelve one ज़ार twelve plus four sixteen, one six eight, decimal के बाद एक अक्षर है, डेसिमल के बाद एक, तो टोटल दो हो गए, वन टू, टू डिजिट के बाद यहाँ डेसिमल लगाओ, मीटर में हो गया चेंज। अब एरिया है, एरिया हमेशा किसमें होता है, स्क्वायर मीटर में, ठीक है। तो आपका एरिया ऑफ फ्लोर कितना आ जाएगा, one point six eight metre square. अच्छा एक चीज़ और है, ये जो लेंथ है और विड्थ है वो आप ऊपर ही लिखोगे, ऐसा क्यों है, क्योंकि देखो ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट करने के बाद ये पार्ट हुआ है, ठीक है। ये ऐसे अगर लेफ्ट मतलब ऐसे राइट में फिगर बना के यहाँ करते हो कोई दिक्कत नहीं है उससे, लेकिन मीन्स पहले आपको लेंथ ब्रेड्थ कन्वर्ट करके दिखानी चाहिए, फिर एरिया। ऐसे करना है ऐसे कर लो, जो भी आपको सही लगे। तो एरिया ऑफ फ्लोर कितना आ गया, one point six eight metre square. अब मुझे क्या करना है, अब आप एक बार क्वेश्चन की स्टेटमेंट देखें क्या है। The charges for polishing the floor is rupee fifty two per square metre, what will be the cost of polishing the floor of the room. तो आप यहाँ लिखोगे, आप ये देखो ए, ए, इसको करने के दो तरीके हैं, या तो आप इसको ऐसे लिखो cost per square metre is fifty two, ठीक है, या फिर आप डायरेक्ट लिख दो टोटल कॉस्ट। टोटल कॉस्ट के लिए जो भी आंसर आपका आया हुआ होता है उसको जो कॉस्ट आपकी इसमें दी होती है सिर्फ उससे मल्टीप्लाई करना होता है और कुछ नहीं होता, ठीक है। या चलो लिख दो, the cost of polishing the floor is rupee fifty two per square metre. तो मैं यहाँ लिखती हूँ पर स्क्वायर मीटर का मतलब है कॉस्ट ऑफ पॉलिशिंग, पर मतलब one, one metre square, one metre square की कितने, ये स्क्वायर मीटर का मतलब ये होता है मीटर लगा के पावर टू, एक स्क्वायर मीटर का खर्च कितना है रुपी फिफ्टी टू, ठीक है। अब आपको क्या करना है, आपका तो इतना दिया हुआ है बुक में, ठीक है, इतनी कॉस्ट, इतना खर्च दिया हुआ है, लेकिन ये तो एक मीटर स्क्वायर पे है ना, एक मीटर स्क्वायर का मीनिंग मैं आपको बताती हूँ कि क्या होता है।
एक स्क्वायर आपके पास, इसकी लेंथ भी वन मीटर है, वन मीटर है, वन मीटर है और वन मीटर, ठीक है। ऐसा ऐसा स्क्वायर है जिसमें आप मेजरमेंट देखो, आपको वन मीटर मैं बता देती हूँ, आप मैक्सिमम टाइम की जितने आपके क्लासरूम में जो आपका डेस्क होता है ना, उसकी लेंथ वन मीटर के आसपास ही होता है, जो थ्री सीटर होता है, ठीक है, उससे थोड़ी सी ज़्यादा होती है, थोड़ा कम, उतना आप वन मीटर मापोगे, वन वन मीटर। अगर आप इस पर यहाँ पर इतने पर पॉलिश कराते हो तो आपको कितना खर्च देना पड़ेगा, फिफ्टी टू रुपीज़, ठीक है। लेकिन हमारे रूम का फर्श तो बहुत बड़ा है, ठीक है, हमारे रूम का तो फर्श क्या है, बड़ा है, तो उसके लिए चार्जेस क्या आएंगे, ज़्यादा। तो हम लिखेंगे देयरफॉर कॉस्ट ऑफ पॉलिशिंग, हमारा कितना एरिया है, हमारे रूम का एरिया कितना है, मैंने यहाँ निकाला था, एरिया फ्लोर ऑफ रूम कितना है, one point six eight metre square, एक मीटर का खर्च इतना है, तो ये कितने है, one point six eight metre, इससे तो ज़्यादा है ना, वन से तो ज़्यादा होता है वन पॉइंट सिक्स एट, ज़्यादा के लिए क्या करना पड़ता है, मल्टीप्लाई। तो जितनी कॉस्ट बुक में दी हुई है उसको और जितना आपका एरिया आया है उसको क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई। वन पॉइंट सिक्स एट को फिफ्टी टू से क्या करेंगे, मल्टीप्लाई, ठीक है। तो हमें क्या करना है, फिफ्टी टू को और ये वन पॉइंट सिक्स एट इनको मल्टीप्लाई करना है, तो मैं वन सिक्सटी एट को पहले फिफ्टी टू से मल्टीप्लाई मैंने यहाँ कर दिया है, तो वन सिक्सटी टू को फिफ्टी, वन सिक्सटी एट को वन फिफ्टी टू से मल्टीप्लाई करते हैं तो आता है एट सेवन थ्री सिक्स, ठीक है। अब यहाँ डेसिमल के बाद टू डिजिट है तो पीछे से दो डिजिट काउंट करेंगे यहाँ पर डेसिमल, इसके आगे रुपी का सिंबल लगाएंगे क्योंकि ये क्या है, कॉस्ट है, और कॉस्ट हमेशा रुपी पैसे में होती है, ठीक है। इस क्वेश्चन को ध्यान से करना, थोड़ा सा अलग क्वेश्चन है क्योंकि इसमें हमें पहले जो सेंटीमीटर दिए उससे मीटर में कन्वर्ट करना है और फिर कॉस्ट निकालनी है। और मीटर में कन्वर्ट क्यों किया था, क्योंकि जो कॉस्ट है वो पर स्क्वायर मीटर दी हुई थी, ठीक है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो आप वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। Thank you so much.